हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप अपने old age pension, widow pension, physically handicapped pension के लिए Online apply कैसे करोगे Jammu Kashmir में। तो इसके लिए जो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, ये जो है स्टेट फुली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इसमें जो आपको मंथली थाउजेंड रुपीज़ मिलने वाला है पेंशन। इसके लिए जो आपकी एज रहेगी वो मेंस के लिए सिक्सटी से एबो रहेगी और वुमेन्स के लिए फिफ्टी फाइव से एबो एज रहेगी। और जो विडो डाइवर्सिड पर्सन्स हैं उनके लिए जो एज है वो फोर्टी ईयर से एबो रहने वाली है। और जो फिजिकली चैलेंजेड डिसेबिलिटी आपकी जो है वो फोर्टी परसेंट से एबो होनी चाहिए। तो इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप अपने पेंशन के लिए Online apply कैसे करोगे Jammu Kashmir में। तो आपको आ जाना है अपने मोबाइल फ़ोन, पीसी, कंप्यूटर के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा jan sugam. Jan sugam search करने के बाद आपके सामने jan sugam dot J K dot G O V का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो आपको इस वेबसाइट को ओपन कर देना है। jan sugam website open करने के बाद आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे आपको अगर ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के साइन इन कर देना है। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो jan sugam यानी जान परछाई वेबसाइट पे, तो आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ रहा है साइन अप फॉर मेरी पहचान, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम फिल करना है, उसके बाद आपको लास्ट नेम फिल करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर देना है, आप मेल हो फीमेल। उसके बाद आप जब अपना नाम डाल दोगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे सजेस्ट यूज़र आईडी पे क्लिक करना है। सजेस्ट यूज़र आईडी पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको जो भी आपके सामने आइडिया सजेस्ट होंगी वो सिलेक्ट कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड फिल करना है। उसके बाद आपको कंफर्म पासवर्ड फिल करना है और वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसके बाद आपको बताएगा यहाँ पे आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो गई है। उसके बाद आपको फिर से वापस आ जाना है। वापस आने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन वाले पेज पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको sign in to existing M I मेरी पहचान अकाउंट पे क्लिक करना है।
इस पे क्लिक करने के बाद आपने जो यूज़र नेम क्रिएट किया है वो डालना है और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है वो डालना है। यूज़र नेम और पासवर्ड डालने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है। अगर आपको यूज़र नेम याद नहीं है तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और यहाँ पे आपको पासवर्ड फिल करना है। उसके बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी डालने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना। उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉग इन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ रहा है JK यूटी सर्विसेज, तो आपको यहाँ पे JK यूटी सर्विसेज पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है jan sugam का, तो आपको यहाँ पे jan sugam वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक्सेस नो पे क्लिक करना है। एक्सेस नो पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आप jan sugam dot J K dot G O V के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे। तो यहाँ पे आप अपनी आईडी के साथ सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है अप्लाई फॉर सर्विसेज पे। तो उसके बाद आपको यहाँ पे व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज पे क्लिक करना है। व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना होगा पेंशन। पेंशन सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ रहा है application for sanction of pension under JK I. आपके सामने यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको अपना जो तहसील सोशल वेलफेयर ऑफिस है वो सिलेक्ट कर देना, जो भी आपका होगा। तहसील सोशल वेलफेयर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट पेंशन टाइप करना है, जो भी आपका पेंशन टाइप होगा, चाहे आप old age pension के लिए अप्लाई कर रहे हो, वुमेन डिस्ट्रेस के लिए अप्लाई कर रहे हो या फिजिकली चैलेंजेड या ट्रांसजेंडर पर्सन, तो आपको वो यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको नाम ऑफ एप्लीकेंट डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फोटोग्राफ ऑफ एप्लीकेंट, इसमें जो आपका फोटोग्राफ है वो लेस देन ट्वेंटी के बी होना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर देनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको यहाँ पे फादर नेम डालना है। फादर नेम डालने के बाद यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है जेंडर है या फीमेल। उसके बाद आपको यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्ट करनी है कि यहाँ पे कैटेगरी जो है वो पी एच एच है या ए ए वाई, जो भी कैटेगरी होगी आपकी तो आपको सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना प्रेजेंट एड्रेस फिल करना है। उसके बाद आपको प्रेजेंट डिस्ट्रिक्ट फिल करना है। प्रेजेंट डिस्ट्रिक्ट फिल करने के बाद आपको यहाँ पे प्रेजेंट तहसील फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पंचायत नेम डालना है। उसके बाद आपको विलेज नेम, उसके बाद पिन कोड। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो आपको यस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी बैंक डिटेल फिल करनी है। यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है कि आपका बैंक क्या है, तो Jammu Kashmir बैंक होगा तो आपको Jammu Kashmir बैंक सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ब्रांच नेम फिल करनी है। उसके बाद आपको आईएफएससी कोड फिल करना है।
उसके बाद आपको यहाँ पे account number of applicant fill करना है। उसके बाद आपको बता रहा है are you previously taking pension, अगर आप पहले से ही पेंशन ले रहे हो तो आपको यस कर देना, अगर नहीं ले रहे हो तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड डालना है। वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपने जो डिटेल्स फिल की है वो आ जाएगी। अगर आपको कोई डिटेल में एडिट करना होगा तो आपको यहाँ पे एडिट डिटेल पे क्लिक करना है। अगर आपकी डिटेल्स में कोई गलती है तो आपको यहाँ पे एडिट डिटेल पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अटैच एनेक्सर्स पे क्लिक करना है। अटैच एनेक्सर्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड करने होंगे। आपको अपने पीसी या कंप्यूटर में ये जो डॉक्यूमेंट है पहले से ही स्कैन करके रखने हैं। आपको यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट लगेंगे वो आपकी डोमिसाइल, उसके बाद आपको यहाँ से आपका रेजिडेंशियल प्रूफ रहेगा, चाहे आपके पास electricity bill, voter ID card या आधार कार्ड जो है वो बोथ साइड भी आपका रेजिडेंशियल प्रूफ वो भी चलेगा। उसके बाद आपका जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट नीड है राशन कार्ड, उसके बाद आधार कार्ड, और यहाँ से आपको अपलोड करना होगा अपना बैंक पासबुक। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी एफिडेविट जो कि अटेस्टेड होनी चाहिए जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एज प्रूफ डालना है। इसमें आपका जो एज प्रूफ है वो बर्थ सर्टिफिकेट म्युनिसिपल अथॉरिटी से या बर्थ सर्टिफिकेट आपके एसएचओ से या मेडिकल बोर्ड या ब्लॉक डिपार्टमेंट ऑफिसर, इस इसमें जो ऑप्शन आ रहे हैं इनमें से ही आपका जो एज प्रूफ है वो वेरीफाई होना चाहिए। तो यहाँ से आपको अपना एज प्रूफ सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अदर अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है तो आपको वो अपलोड कर देना है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड कर देने हैं। यहाँ पे आपको चूज़ फाइल पे क्लिक करना है। तो चूज़ फाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपने सारे डॉक्यूमेंट जो है वो सिलेक्ट कर दोगे। सारे डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको सेव एनेक्सर्स पे क्लिक करना होगा। सेव एनेक्सर्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपकी domicile certificate, residential proof, ration card, Aadhaar card, bank passbook, affidavit, age proof, सारे जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड हो जाएंगे। तो यहाँ से आपको एक एक डॉक्यूमेंट्स आप अपने जो डॉक्यूमेंट है वो व्यू कर सकते हो। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसी लगी वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank you.